नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Shyam education world YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम scholarship के बारे में बात करने वाले हैं। Scholarship क्या होती है, scholarship कैसे भरें, scholarship भरने के लिए क्या-क्या documents लगते हैं और scholarship फॉर्म भरते टाइम वो कौन-कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होता है इसके बारे में, जिसकी वजह से उनका scholarship नहीं आ पाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको scholarship के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहेंगे, अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है बट scholarship के बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो देखिए दोस्तों, scholarship जिसे हिंदी में छात्रवृत्ति कहते हैं, scholarship सरकार की तरफ से चलने वाली एक ऐसी योजना है जिसमें आर्थिक रूप से कमजोर स्टूडेंट को सहायता प्रदान की जाती है, क्योंकि वो अपनी पढ़ाई अच्छी तरीके से कर सकें। क्योंकि हमारी गवर्नमेंट ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहती है कि अगर किसी स्टूडेंट में टैलेंट है, वो इंटेलिजेंट है, तो वो पैसों की कमी के कारण अपना टैलेंट शो ना कर सके, अपना पढ़ाई कंप्लीट ना कर सके। तो इसलिए scholarship दी जाती है। Scholarship स्टूडेंट को आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है जिससे कि वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सके। अब हम जान लेते हैं कि दोस्तों scholarship के लिए वो कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट जरूरी होता है। तो दोस्तों, अगर आपको scholarship फॉर्म भरने के लिए अप्लाई करनी है तो उससे पहले आपको ये सारे डॉक्यूमेंट अपने पास रख लेने चाहिए, तो ज़्यादा बेटर होगा। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब scholarship आ जाती है तब हमारे पास वो documents नहीं होती हैं, तब हम उसे अप्लाई करते हैं और कभी-कभी इन सबको आने में बहुत देर लग जाती है, जिसकी वजह से हमारी scholarship छूट जाती है, हम अप्लाई ही नहीं कर पाते हैं। तो देखिए दोस्तों, वो कौन-कौन सी ज़रूरी documents चाहिए scholarship के लिए। सबसे पहले दोस्तों आपको इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, यानी आय प्रमाण पत्र। उसके अलावा दोस्तों आपको कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, यानी जात प्रमाण पत्र। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो जाति प्रमाण पत्र कंपलसरी होता है। उसके अलावा दोस्तों आपको डोमिसाइल यानी निवास प्रमाण पत्र आपको चाहिए। वैसे तो ये बहुत सारे जगहों पर लगता है और बहुत सारे जगहों पर नहीं भी लगता है। उसके अलावा चौथी चीज़ जो आपको चाहिए वो है आधार कार्ड। आपके आधार कार्ड से आपका नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि इस फॉर्म को भरते टाइम आपका ओटीपी वेरिफिकेशन किया जाता है और जब तक आपका नंबर आधार से लिंक नहीं रहेगा तब तक आपका ओटीपी वेरिफिकेशन नहीं हो पाता है, इसलिए आपका नंबर आधार से लिंक होना चाहिए। और पांचवी चीज़ ये है कि आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए। और बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी सवाल होता है कि मेरा अकाउंट नहीं है तो क्या मैं किसी और का अकाउंट दे सकता हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप किसी दूसरे का अकाउंट नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि आप अप्लाई कर रहे हैं तो स्टूडेंट तो आप हो ना, आपके नाम से वहाँ वेरीफाई किया जाएगा, सब कुछ आपके नाम से होना चाहिए। अगर आपका नाम किसी चीज़ में नहीं होता है तो वहीं से आपका कैंसिल हो जाएगा। उसके अलावा आपको तीन चीज़ और चाहिए, आपका फोटोग्राफ चाहिए, उसके अलावा आपका हाई स्कूल का मार्कशीट चाहिए और इंटरमीडिएट का मार्कशीट चाहिए। तो दोस्तों इतने सारे डॉक्यूमेंट तो लगते ही हैं, बट इसके अलावा एक और चीज़ लगती है आपका प्रीवियस क्लास की मार्कशीट। जैसे कि आप सेकेंड ईयर में है तो आपकी फर्स्ट ईयर की मार्कशीट लगेगी, अगर आप टेंथ में है तो आपकी नाइन्थ क्लास की मार्कशीट। तो ये सारी चीज़ें लगती हैं आपको scholarship फॉर्म अप्लाई करते टाइम। तो दोस्तों अब आपको समझ आ ही गया होगा कि scholarship फॉर्म भरते टाइम क्या-क्या documents लगेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये scholarship से जुड़ी इन्फॉर्मेशन आपको यूजफुल लगा हो। तो please like and subscribe this channel. Thanks for watching video. मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ।